हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ gajar ki kadi। तो मैंने ये ले लिया है दही और साथ में ले लिए एक हरी मिर्ची और ये चार पांच गाजरें। और गाजर की इतनी अच्छी कढ़ी बन के तैयार होती है, आप भी एक बार ट्राई ज़रूर करना। और साथ में मैंने गाजर को अच्छे से काट लिया है, अगर आप चाहो तो कद्दूकस भी कर सकते हो, लेकिन मैंने गाजर को अच्छे से बारीक से काट लिया। और साथ में मैंने ले लिया दही दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। फेंटने के बाद मैंने इसमें एक चमचा डाल दिया है बेसन। आप अपने हिसाब से डाल दीजिए, नहीं तो जैसी पतली कढ़ी अब आप गाढ़ी कढ़ी खाते हो उसी हिसाब से। साथ में मैंने डाल दी है लाल मिर्ची सूखी पाउडर और ये डाल दी मैंने हल्दी और हल्दी के बाद डाल दूँगी मैं धनिया पाउडर। ये सबको मैं साथ में वो रई बोलते हैं ना, उससे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप क्या बोलती हो मुझे पता नहीं है, पर हमारे यहाँ तो रई ही बोला जाता है इसको। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, तब तक मैंने रख दिया है कढ़ाई। कढ़ाई मेरी गरम अच्छे से हो रही है तो मैंने ले ली हरी मिर्ची, सूखी मिर्ची और जीरा और थोड़ी सी ले ली है मैंने सरसों, इससे भी अच्छा टेस्ट आता है। और ये मैंने जीरा और सरसों का लगा दिया है तड़का। सरसों मेरी चटक गई है, राई बोलते हैं इसको वैसे, राई मेरी अच्छे से चटक गई है। साथ में मैंने डाल दी हरी मिर्ची और सूखी रखी थी ना वो। अब मैं डाल दूँगी साथ में जो मैंने मिक्स करके रखा हुआ था अपना मठा और दही और उसमें बेसन और जो सब सूखे मसाले थे। अब मैं इस कढ़ी को अच्छे से चलाऊँगी और आपको कढ़ी को अच्छे से चलाना है। आपको बार-बार चलाने से क्या है, कढ़ी फटेगी नहीं और अच्छे टेस्ट भी आता है। जब तक इसमें अच्छे से उबाल नहीं आ जाता तो आप कढ़ी को ऐसे ही चलाइए। और बार-बार मेरी लाइट जा रही थी तो कहीं मैं गैस पे रख रही थी, कहीं इंडक्शन पे रख रही थी। लाइट आजकल बहुत परेशान करने लगी है। ये देखिए कढ़ी में अच्छे से उबाल आ रहा है और अभी आया नहीं है। अब देखिए, अब मैंने ये गैस पर रख दी है, लाइट चली गई तो, और साथ में उबाल आने के साथ ही मैंने डाल दी है गाजर। <coughs> अब गाजरों को अच्छे से हम बढ़िया अच्छे से देखें कितनी अच्छे से उबल रही है हमारी कढ़ी। और कलर देखिए आप कितना अच्छे से आया है। और, और इसमें अब मैं डाल दूँगी नमक। नमक आपको पहले नहीं डालना है क्योंकि नहीं तो आपकी कढ़ी फट जाएगी। जब तक कढ़ी में उबाल नहीं आ जाता तब तक आप नमक नहीं डालिए। अब देखिए, अब मैंने डाल दिया <laughs> नमक एक चम्मच, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिए। और जब तक मेरी कढ़ी बन रही है तब तक मैंने ले ली है चाय। मैं गर्मा गर्म चाय पीऊँगी क्योंकि सुबह सुबह का टाइम है, बच्चों के लिए टिफ़िन भी हो जाएगा और मेरा काम भी हो जाता है। दोनों काम मैं साथ में ही कर लेती हूँ। और मैं पी रही हूँ चाय और चाय के साथ अच्छे से मेरी देखो कढ़ी बन के तैयार है। आप इसमें डाल दीजिए हरे धनिया। और साथ में मैं बना रही हूँ चावल। तो चावल को मैंने धो लिया अच्छे से और थोड़ी ले ली है मटर, थोड़ा जीरा है और नमक है, बस। <coughs> और एक चम्मच, एक कटोरी चावल में मैं दो कटोरी पानी डालूँगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। साथ <coughs> मेरा तेल अच्छे से गर्म हो गया तो मैंने डाल दिया इसमें जीरा और इसको अच्छे से मैं गरम कर लूँगी जीरे को। जीरा गर्म होने के बाद मैंने मटर <clears throat> और चावल डाल दिए। इसी में डाल दूँगी मैं दो कटोरी पानी। एक कटोरी चावल थे ना तो उसी हिसाब से दो कटोरी पानी डाल के अब मैं इसको अच्छे से हिला के और प्रेशर कुकर को बंद कर दूँगी दो सीटी आने तक। और बस दो सीटी में ही हमारे चावल बन के तैयार हो जाएँगे और साथ में कढ़ी चावल खाइए और प्रभु का नाम लीजिए। सर्दी का मौसम है, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, सेहतमंद रहिए। वीडियो को शेयर ज़रूर करना। Okay, bye.